अब आप मेरी सभी वीडियो Unacademy पर भी देख सकते हैं। उसके लिए Unacademy learning app Play Store से डाउनलोड करना होगा। वहां पर निशा राज सर्च करेंगे तो मेरी और भी वीडियो देख सकेंगे, जो कि आपको सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हेल्प करेंगे। डिस्क्रिप्शन में मैंने उसकी लिंक दे रखी है।
हेलो फ्रेंड्स, आज की जो ये वीडियो है यह Current affairs पे है, जो कि आपके Railway CBT2 exam में हेल्पफुल रहेगा, क्योंकि जितने भी करंट के क्वेश्चन हैं तो उनमें से कुछ ना कुछ एक आध क्वेश्चन नियुक्तियां से दे ही जाती है। तो ये प्रमुख नियुक्तियां जो कि अभी बदलाव आए हैं, मतलब कुछ चेंजेस आए हैं नियुक्तियों में, तो उस पे आधारित ये क्वेश्चंस मैंने कलेक्शन किया है। तो आप एग्ज़ाम देने से पहले एक बार इसे ज़रूर देख लें। तो आइए चलते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन दिया गया है कि एसबीआई का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान अध्यक्ष का हो जाएगा इनका आंसर रजनीश कुमार। एसबीआई का वर्तमान अध्यक्ष रजनीश कुमार। नेक्स्ट है कि रेलवे बोर्ड का चेयरमैन कौन है? तो विनोद कुमार यादव। इसके पहले जो रेलवे बोर्ड के चेयरमैन थे वो थे अश्विनी लोहानी, और अभी कौन है? तो विनोद कुमार यादव। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो रंजन गोगोई। नेक्स्ट है कि भारत के महान्यायवादी कौन है? तो के के वेणुगोपाल। महान्यायवादी कौन है? तो के के वेणुगोपाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोकसभा के सभापति कौन है? तो वेंकैया नायडू। ये सभी वर्तमान में दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो सुमित्रा महाजन है। नेक्स्ट है कि लोकसभा का उपाध्यक्ष कौन है? तो एम थम्बी दुरई। नेक्स्ट है कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो सुनील अरोरा। भारत के अभी वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो सुनील अरोरा है। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक का जो गवर्नर है वह कौन है? तो शशिका, शक्तिकांत दास। इसके पहले जो आरबीआई के गवर्नर रहे वो थे कौन? तो उर्जित पटेल। उसके बाद कौन है? तो शक्तिकांत दास। नेक्स्ट है कि इसरो का चेयरमैन कौन है? तो इसरो के चेयरमैन है अभी के सिवान। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि सेल का चेयरमैन, सेल का चेयरमैन कौन है? तो अनिल कुमार चौधरी हो जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट है कि नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक यानी कि कैग, ये कौन है? तो ये है राजीव महर्षि। ये महर्षि लिखा गया, ये महर्षि होगा। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कैग कौन है? तो राजीव महर्षि हो जाएगा आंसर। भारतीय स्टेट बैंक का अध्यक्ष यानी कि एसबीआई का अध्यक्ष कौन है? तो रजनीश कुमार।
नेक्स्ट है कि नीति आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो नीति आयोग के अध्यक्ष चूंकि होते हैं हमारे प्रधानमंत्री होते हैं, तो प्रधानमंत्री अभी कौन है? तो नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट है कि नीति आयोग का उपाध्यक्ष कौन है? तो नीति आयोग के उपाध्यक्ष होंगे राजीव कुमार। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है कि नीति आयोग का सीईओ कौन है? अमिताभ कांत है। नीति आयोग के सीईओ कौन है? तो अमिताभ कांत। नेक्स्ट है कि महिला आयोग का अध्यक्ष, तो महिला आयोग का अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा। सातवें वेतन आयोग का अध्यक्ष कौन है? अशोक कुमार माथुर। सातवें वेतन आयोग अशोक कुमार माथुर। नेक्स्ट है कि पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं आपके एन के सिंह, जिसमें कि आप याद कर लीजिए कि चौदहवें वित्त आयोग के जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? तो why we Reddy थे। और पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एन के सिंह। नेक्स्ट है कि केंद्रीय फिल्म प्रमाण बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं प्रसून जोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार ये कौन है? तो अजीत डोभाल। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल। नेक्स्ट है कि उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो आर एन रवि है। नेक्स्ट है कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष बीसीसीआई कौन है? तो विनोद राय हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? तो विनोद राय। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष यानी कि आईसीसी ये कौन है? तो शशांक मनोहर है। नेक्स्ट है कि भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है? तो ये हैं रवि शास्त्री। भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन है? तो रवि शास्त्री। और हाँ, इस ये जो मैं वीडियो दे रही हूँ इसकी Pdf भी मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आप चाहे तो वहाँ से जाके इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है कि एफ आई सी सी आई के महासचिव कौन है? तो दिलीप चिनाय। एफ आई सी सी आई के महासचिव कौन है? तो दिलीप चिनाय। नेक्स्ट है कि एफ आई सी सी आई के अध्यक्ष कौन है? तो ये हैं संदीप सोमानी। संदीप सोमानी। नेक्स्ट है कि भारतीय जीवन बीमा के अध्यक्ष कौन है? यानी कि L I C. L I C के अध्यक्ष कौन है? तो विजय कुमार शर्मा। नेक्स्ट है कि लोक लेखा समिति के अध्यक्ष ये कौन है? तो ये है मल्लिकार्जुन खड़गे। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे।
और ये जो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष होते हैं ये होते हैं आपके विपक्षी दल के नेता। नेक्स्ट है कि प्राकलन समिति के अध्यक्ष कौन है? तो ये है मुरली मनोहर जोशी। और ये जितने भी मैंने दिए हैं आप इसे I think कि आपको याद कर लेना चाहिए। हो सकता है कि आपको Railway CBT2 exam में इनसे हो सकता है एक आध दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। नेक्स्ट है कि आईबी के निदेशक कौन है? तो राजीव जैन। आईबी के निदेशक राजीव जैन। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो एच एल दत्तू। नेक्स्ट है कि एनसीईआरटी के निदेशक कौन है? तो हर्षिकेश सेनापति। एनसीईआरटी के निदेशक हर्षिकेश सेनापति। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के अध्यक्ष यानी कि डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है? तो जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट है कि रॉ आर ए डब्ल्यू यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के निदेशक कौन है? तो अनिल धस्माना। अनिल धस्माना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया जिसे कि हम लोग कहते हैं गेल, तो इसके निदेशक कौन है? तो बीसी त्रिपाठी। गेल के निदेशक कौन है? तो बीसी त्रिपाठी। नेक्स्ट है कि नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है? तो ये है डॉक्टर विजय पांडुरंग भटकर। नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर विजय पांडुरंग भटकर। नेक्स्ट है कि भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष ये है चंद्रमौली प्रसाद। भारतीय प्रेस परिषद के अध्यक्ष कौन है? तो चंद्रमौली प्रसाद। नेक्स्ट है कि आईसीसी के प्रथम स्वतंत्रता महिला निदेशक ये कौन है? तो इंदिरा नूरी। आईसीसी के प्रथम स्वतंत्र महिला निदेशक कौन है? तो इंदिरा नूरी। नेक्स्ट है कि भारतीय महिला क्रिकेट टीम का कोच कौन है? तो ये है डब्ल्यू बी रमन। भारतीय महिला क्रिकेट टीम का कोच कौन है? तो डब्ल्यू बी रमन। तो ये थे आज के कुछ Current affairs जिसमें कि मैंने बताया कि प्रमुख नियुक्तियों को। तो I think कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और भी इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। धन्यवाद।